Hello everyone, welcome to Ayesha vlog. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आयत, और आयत की परिभाषा इस प्रकार है। चार भुजाओं से घिरी बंद आकृति जिसके आमने सामने की भुजा लंबाई में समान तथा प्रत्येक कोण समकोण हो, आयत कहलाते हैं। अब इस फिगर से हम लोग समझते हैं इसकी Definition. चार भुजा है, देखिए आप लोगों को दिख रही है चार भुजाएं, ठीक है। और भुजाओं, भुजाओं से घिरी, चार भुजाओं से घिरी, यहाँ से वन घिरी है, फिर सेकंड घिरी है, पूरा ये घेरा बनाई हुई है चार भुजाओं का। और ये आकृति हमारी कहीं से खुली नहीं है, बंद है, जिसकी देखिए आमने और सा, आमने सामने की क्या है, आमने सामने की भुजा लंबाई में समान है। देखिए इधर भी समान है और इधर भी समान है, तथा प्रत्येक कोण, प्रत्येक कोण समकोण, समकोण नब्बे अंश के कोण को समकोण बोलते हैं, और हमारा एक एक कोण समकोण नब्बे अंश का है तो उसे आयत कहते हैं। जब आ, चार भुजाएं हमारी जब समकोण हैं और उसका नब्बे अंश का कोण है, तो हम अगर चारों का योग करेंगे तो हमारा तीन सौ साठ आएगा। और ये देखिए, ये जो बीच वाली हमारी, ये क्या है, हमारी जो बीच वाली रेखा है, ये हमारी क्या कहलाती है, विकर्ण। इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। अब चलिए हम लोग आगे चलते हैं। आयत का क्षेत्रफल, इसका फार्मूला होता है सूत्र लंबाई गुणे चौड़ाई। तो हमने यहाँ पे लिया, मैंने पहले आयत का डायग्राम, क्योंकि मेरे पास फ़ोन स्टैंड है नहीं, तो मैं इसलिए जो है आप लोग को जो है कर कर के नहीं बता पाती, लिख नहीं पाती हूँ, टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, तो इसलिए मैंने पहले से ही सॉल्व कर लिया। फोर सेंटीमीटर और इसकी चौड़ाई कितनी है, थ्री सेंटीमीटर। तो हमने यहाँ पे लिखा फार्मूले के अकॉर्डिंग अनुसार चार सेंटीमीटर फिर गुना तीन सेंटीमीटर, चार तिहाई बारह सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को ऊपर स्क्वायर कर लिया, तो इसका उत्तर आया बारह सेंटीमीटर। आयत का परिमाप, अब आयत का परिमाप का फार्मूला है हमारा दो कोष्टक लंबाई गुणे चौड़ाई। तो इस फार्मूले से ही हम इसका समाधान करेंगे, आंसर निकालेंगे। चार सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर, तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग इक्वल टू टू, फिर हमने कोष्टक में लिया चार सेंटीमीटर फिर प्लस थ्री सेंटीमीटर। अब टू का टू हमने उतारा और फोर और थ्री कोष्टक में ही रखा, इसको ऐड किया तो सेवन आ गया। अब टू को सेवन से हमें गुना करना है, दो सत्ते चौदह, तो हमारा आ गया चौदह सेंटीमीटर। सॉरी, हमने, मैंने स्क्वायर नहीं लगाया, इसमें भी स्क्वायर लगेगा। अब हमारा तीसरा आयत का विकर्ण, ये देखिए ये हमारा क्या है, आयत का विकर्ण। आयत के विकर्ण का फार्मूला है लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई रूट में है। अब इसको रूट के अकॉर्डिंग ही मैंने इसका देखिए डायग्राम भी नहीं बनाया मैंने, जबकि मुझे बनाना चाहिए आयत का। देखिए बाएं हाथ से बना रही हूँ, बना लेती हूँ। हम्म, बन गया किसी तरह। फोर सेंटीमीटर और थ्री सेंटीमीटर। इसी के अकॉर्डिंग देखिए हमने फॉर्मूले के अनुसार रूट में फोर सेंटीमीटर रखा, स्क्वायर है तो स्क्वायर लिखा है, प्लस थ्री सेंटीमीटर। तो फोर का जब रूट हम इसका निकालेंगे, वो आप लोग भी जानते हैं, सब लोग जानते हैं। तो फोर फोर, चार चौको सोलह, तीन त्रिक का नौ, फिर रूट किया मैंने, फिर सोलह को नौ में जब जोड़ा तो पच्चीस आ गया, रूट पच्चीस। और पच्चीस का जब अगर मैं रूट हटाऊंगी तो पाँच आएगा। इसका आंसर आया विकर्ण का पाँच centimetre. Thank you everyone, आप सब मेरा बहुत सपोर्ट करते हैं। Thank you, thank you, thank you so much. और ऐसे ही मेरा सपोर्ट करते रहिए।